कि नमस्कार दूस्ता आफ से लों को बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूटीब चैनल फुल टेक्निकल इंडिया चैनल पे और आज हम बात करने वाले हैं जो परिवर्तन हुए हैं हमारे कॉमेनिटी टेव में क्या क्या परिवर्तन हुए हैं उसे भी हम देखेंगे और क्या क्या परिवर्तन होने के बाद आप किस तरह से वीडियो को अपलोड कर पाएंगे कॉमेनिटी टेव में वह भी हम आपको देने वाले कॉमेनिटी टेव का साइट क्या है पहले क्या था पहले किस तरह से पोस्ट करेंगे वे सारे जनकारे आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं तो चलिए शुरुबात करते हैं आपको सबसे पहले अपना YouTube ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद आपको माई चैनल पर जाना है तो चलिए आप पर चलते हैं माई चैनल पर और देखते हैं कॉम्मिनिटी टैब को पहले एक जलक और फिर उसमें क्या-क्या परिवर्तन है आपको साफ नजर आएगा आपके आपका YouTube चैनल है अगर कॉम्मिनिटी टैब आपके आ गए है तो आप भी देख पाएंगे वहां पर क्या-क्या पर एक छोटे से थमनेल में अब दिखाई दे रहा हो परिवर्तन हो गया है जो बड़े बड़े जो थमनेल दिखाई दे रहा है अब परिवर्तन होने के बाद हमने अव्लोड की है तो बड़ा साइट की इस तरह से आएगा उसका साइट क्या है हम सारा डिटेल से आपको इस व फोटो का size होगा 1 by 1 होगा और 1 by 1 photo के बीच में आप thumbnail set कर सकते हैं जिस तरह से हमने set क्या आप यह देख पा रहे हैं उस तरह से आपको set कर लेना है वो set करने के बाद कि रहां पर पोस्ट कर देना है तो आप इस तरह से करने से आपका जो community tab यह अच्छा दिखाई देगा और वहां का जो उसका thumbnail होता है वो thumbnail भी बहुत अच्छा आपके सामने दिखाई देंगे तो इस तरह से दिखाई देने से मतलब यह होता है कि जो on by one size कर दिया है अब यहाँ पे कुछ बड़े thumbnail में आपके सामने प्रस्तुत करने के लिए एक बड़ी thumbnail मिल जाता है आपको इस तरह से एक बड़े thumbnail के रूप में आप user कर सकते हैं और Community टेंब में डाल सकते हैं तो इसकाatta one by one है और इसी तरह से आप कर सकते हैं इडिट कर सकते हैं असानी से और उसके बीच में आप असानी से थमनेल भी ठाक करके आप अप्लोड कर सकते हैं तो यह जनकारी आपको कैसा लगा हमें कॉमेंट करके बताईए अगर आपको इस तरह का वीडियो चाहिए था हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल अक्ट प्रेस किये तब तक कि लिए टाइटाइब वाई वाई फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले वीडियो में